मैं Dr. Amarendra Yadav आज उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय के ऑनलाइन वीडियो लेक्चर क्लास में उपस्थित हैं। हमने अपने पिछले वीडियो लेक्चर क्लास में जर्नल एंट्री, लेजर पोस्टिंग और ट्रायल बैलेंस बनाना आपको बतलाया था। आज उसी क्रम में आगे बढ़ते हुए Final Account पे ये वीडियो लेक्चर आधारित है और Final Account Accounting में एक महत्वपूर्ण स्थान भी रखता है। तो आइए आज हम Final Account पे चर्चा करते हैं और आगे बढ़ते हैं। Final Account का प्रोफार्मा सबसे पहले हम देखेंगे कि Final Account में कौन-कौन से आइटम आते हैं और जो भी बिजनेस ट्रांजैक्शंस होते हैं जिसका हम जर्नल एंट्री, लेजर पोस्टिंग और ट्रायल बैलेंस बनाते हैं, उसके आधार पे हम Final Account तैयार करते हैं। Final Account मुख्यतया ट्रायल बैलेंस पे आधारित होता है और ट्रायल बैलेंस को अगर हम दूसरे शब्दों में कहें तो यह एक रॉ बैलेंस शीट है, यानी कि बैलेंस शीट जो हम बनाते हैं उसके लिए यह एक रॉ मटेरियल है। बैलेंस शीट बिजनेस के वास्तविक स्थिति को दर्शाता है। Final Account में जो ट्रेडिंग अकाउंट और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का पार्ट होता है वह बिजनेस के प्रॉफिट को कैलकुलेट करने के लिए और लॉसेस को कैलकुलेट करने के लिए बनाया जाता है। आइए अब उसके प्रोफार्मा को हम देखते हैं। Final Account में जो सबसे पहला पार्ट आता है वो होता है ट्रेडिंग अकाउंट का, जो आपके सामने है। और ट्रेडिंग अकाउंट में आप देख रहे हैं सबसे ऊपर ट्रेडिंग अकाउंट, उसके बाद for the year ending thirty first March two thousand three, ये जो आपको दिखाई दे रहा है यह उस पर्टिकुलर ईयर को दर्शाता है जिस ईयर में हमारा बिजनेस ट्रांजैक्शन हुए रहते हैं। एक तरफ आपको डेबिट और एक तरफ क्रेडिट दिखाई दे रहा है। तो डेबिट साइड में डेबिट बैलेंसेस लाए जाते हैं, क्रेडिट साइड में क्रेडिट बैलेंसेस लाए जाते हैं। डेबिट साइड को हम मुख्य रूप से खर्चे का पक्ष जानते हैं, यानी कि व्यवसाय में जितने भी एक्सपेंसेस होते हैं, जितने भी खर्चे होते हैं, वे सब डेबिट साइड में लिखे जाते हैं। अब ट्रेडिंग अकाउंट, तो ट्रेडिंग अकाउंट में डायरेक्ट एक्सपेंस को हम लिखते हैं और वो डेबिट साइड में लिखते हैं। क्रेडिट साइड में जो हमारे पास डायरेक्ट इनकम होते हैं उसको हम क्रेडिट साइड में लिखते हैं। तो सबसे पहले टू ओपनिंग स्टॉक आपको दिखाई दे रहा है। तो ये टू ओपनिंग स्टॉक जो है ये व्यवसाय जो लास्ट ईयर का क्लोजिंग बैलेंस होता है, नेक्स्ट ईयर में ओपनिंग बैलेंस होता है, तो ये हमारा ओपनिंग स्टॉक दिखाई दे रहा है। उसके बाद हमने व्यवसाय में क्या परचेज किया, तो परचेज जो भी हम करते हैं उसको टू परचेज लिख देते हैं। अगर परचेज किए हुए में कुछ हमारा रिटर्न जो हो जाता है उसको हम रिटर्न आउटवर्ड के रूप में यहाँ पे दिखाते हैं। उसके बाद डायरेक्ट वेजेज, वेजेज जो व्यवसाय में पेड किया जाता है वो भी हमारा व्यवसाय का खर्च है, उसको भी दिखाते हैं। उसके बाद ये देखिए टू फ्रेट, तो यह फ्रेट क्या है, तो जो भी हम परचेज करके लाते हैं बिजनेस में कोई भी गुड्स, उस पे जो हम फ्रेट देते हैं, जो भी चार्जेज हम पेड करते हैं, वो कहीं न कहीं से हमारा एक्सपेंस होता है और उस एक्सपेंस को हम यहाँ पर दिखाते हैं। जैसे कि आपको यहाँ दिखाई दे रहा है carriage, carriage inward, to carrying charges, to packaging charges, to dock duty, to power. तो ये पावर क्या है, तो ये फैक्ट्री का पावर है, ये ऑफिस का पावर इलेक्ट्रिसिटी बिल नहीं है, ये फैक्ट्री में जो भी पावर सप्लाई किए जाते हैं वो उसके लिए है। तो इसे हम ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में दिखा रहे हैं। यहाँ पे टू ऑक्ट्राय ड्यूटी, उसके बाद आप देखते हैं क्रेडिट साइड में, तो क्रेडिट साइड में हम वहाँ पे देखते हैं तो बाई सेल्स दिखाई दे रहा है। तो बाई जो भी बिक्री किया जाता है उस बिक्री से जो इनकम होता है हमारा वो क्रेडिट साइड में हम बाई सेल्स करके दिखा देते हैं। उसके बाद यदि हमारे पास कोई रिटर्न इनवर्ड है यानी कि सेल्स रिटर्न, तो उसे हम सेल्स से लेस कर देते हैं। तो उसे देखिए सेल्स रिटर्न को लेस करके दिखाया गया है। उसके बाद क्लोजिंग स्टॉक, तो क्लोजिंग स्टॉक ये कहाँ पे है, तो ये हमारा जो ट्रायल बैलेंस होता है उस ट्रायल बैलेंस के आउटर साइड में हम जो क्लोजिंग स्टॉक को देखते हैं उसे हम यहाँ ला करके दिखाते हैं। उसके बाद अब क्या करते हैं, तो दोनों साइड के टोटल करते हैं। टोटल में जो भी बैलेंसिंग फिगर दिखाई देता है, यदि इस साइड बैलेंसिंग फिगर दिखाई देता है, तो ये ग्रॉस प्रॉफिट होता है जो हमारा कैरी डाउन के रूप में यहाँ पे दर्शाया जाता है। इसे कैरी डाउन इसलिए दिखाते हैं कि इसको हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफ़र करते हैं, तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ले जाने के लिए हम इसे कैरी डाउन दिखाते हैं। यदि लॉस होता है हमारे पास तो हम क्रेडिट साइड में by gross loss carry down, ये ऐसे करके हमारा ट्रेडिंग अकाउंट का प्रोफार्मा है। इसको और अच्छे ढंग से जब हम इस पर न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे तो एक एक पॉइंट आपको और बेहतर ढंग से क्लियर हो जाएगा। अब हम आते हैं Final Account के जो नेक्स्ट जो पार्ट है उसका, वो है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट ये ठीक ट्रेडिंग अकाउंट की ही तरह इसके भी कॉलम होते हैं, क्योंकि यह कुल मिलाकर के यूँ कहें तो हमारा trading and profit and loss account का एक प्रोफार्मा होता है, जिसके जो पार्ट होते हैं तो वो पार्ट एक ट्रेडिंग अकाउंट का पार्ट होता है और दूसरा part profit and loss account का होता है। इसमें भी वही डेबिट साइड और क्रेडिट साइड। उसके बाद अब देखिए इसमें लिखते क्या हैं, तो ये जानना बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो जो व्यवसाय में हमारे खर्चे किए जाते हैं तो यह खर्चे इनडायरेक्ट एक्सपेंस के रूप में जाने जाते हैं। तो इनडायरेक्ट एक्सपेंस के रूप में जो भी खर्चे हैं हमारे, वो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में लिखे जाते हैं, और जो भी इनकम्स हैं उसे हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के क्रेडिट साइड में दर्शाते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम क्या लाएंगे, यदि ट्रेडिंग अकाउंट में हमारा लॉस है तो सबसे पहले उसको लाएंगे। तो लॉस को लाने के लिए सबसे पहले हमारा ट्रेडिंग अकाउंट का जो बैलेंस कैरी डाउन था लॉस का, देखिए उसको लाए। और अगर यह लॉस नहीं होता, अगर प्रॉफिट होता, कोई भी बिजनेस लॉस के लिए नहीं किया जाता है, कोई भी व्यवसाय हानि के लिए नहीं किया जाता है। तो जनरली तौर पे देखा जाता है 99% केसेस में प्रॉफिट ही अर्न किया जाता है उस बिजनेस के द्वारा, क्योंकि बिजनेस अपना एक साउंडफुल सिचुएशन आपके सामने अपना साउंडफुल पिक्चर ड्रा करता है, उसमें प्रॉफिट की ही कल्पना की जाती है प्रत्येक बिजनेस के द्वारा। इसलिए हम प्रॉफिट को ही लेकर के चलते हैं। तो यहाँ पर देखिए टू ट्रेडिंग अकाउंट लिखा हुआ है, जो हमारा ग्रॉस लॉस है। ऐसा केस कभी नहीं दिखाई देता है, ऐसा नहीं है, दिखाई देता है कुछ परिस्थितियों में जब व्यवसाय हानि प्राप्त करता है तो उस केस में हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रेडिंग अकाउंट के लॉस को दिखाते हैं। यहाँ पर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का प्रोफार्मा दिखाया जा रहा है, जिस पे आप लेफ्ट और राइट साइड में देखेंगे तो एक तरफ डेबिट एक तरफ क्रेडिट साइड दिखाया गया है। डेबिट साइड में हम सारे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस को दिखाते हैं। अब इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस जो होते हैं वो कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो इसे हम कहेंगे ऑफिस का एक्सपेंस है, एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस है, और जो डायरेक्ट एक्सपेंस है उसको तो हमने ट्रेडिंग अकाउंट में ऑलरेडी दिखा चुके हैं। यहाँ पर जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है उस प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में इनडायरेक्ट एक्सपेंस, ऑफिस एक्सपेंस, यूं कहें कि यह बिक्री करने का एक्सपेंस है, उसको हम दिखाते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले जो हमारा ट्रेडिंग अकाउंट का बैलेंसिंग फिगर है उसको दर्शा देते हैं। यदि लॉस है तो उसे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में दिखा देते हैं टू बैलेंस ब्रॉट डाउन करके, और यदि प्रॉफिट है तो उसे क्रेडिट साइड में दिखा देते हैं बाई बैलेंस ब्रॉट डाउन करके। उसके बाद अब सारे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस को एटसेट्रा, उसके बाद सारे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस को हम दिखाते हैं डेबिट साइड में, और सारे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस जो किससे रिलेटेड होते हैं, कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो सेल्स से रिलेटेड होते हैं, ऑफिस एक्सपेंसेस होते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस होते हैं या ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस होते हैं, जिन्हें हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में दिखाते हैं। और ये एक्सपेंसेस हैं जिसे आप देख रहे हैं to salary, to rent and rates, to stationery, to postage expenses, to insurance, to repairs, to trading expenses, to office expenses, to internet paid, to bank charges, to sundry expenses, to commission, to discount, to advertisement और to carriage inward, to travelling expense, to distribution expenses, to repacking charges, to repacking charges, to bad debts, to depreciation etcetera. जो भी एक्सपेंसेस होंगे, जो हमारे इनडायरेक्ट एक्सपेंस हैं, वो हमारे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में लिखे जाएंगे, और जो भी हमारे इनकम्स होंगे वो हमारे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के क्रेडिट साइड में लिखे जाएंगे। जैसे कि वहाँ देखिए बाई कमीशन अर्न्ड लिखा है, बाई कमीशन अर्न्ड उसे हम क्रेडिट साइड में दिखाए हैं, by rent received, by discount received etcetera. Otherwise इसके बाद भी कोई इनकम है तो वो क्रेडिट साइड में दिखाया जाएगा। इस तरह से जो बैलेंसिंग फिगर हमें प्राप्त होगा वो बैलेंसिंग फिगर हमारे व्यवसाय का शुद्ध लाभ या शुद्ध हानि को दर्शाता है। उसके लिए आप देखिए यहाँ टू नेट प्रॉफिट और उधर क्रेडिट साइड में देखिए बाई नेट लॉस। अब ये नेट प्रॉफिट को हम ट्रांसफ़र करते हैं ट्रांसफ़र कहाँ करते हैं? तो इसे हम नेट प्रॉफिट को कैपिटल अकाउंट जो होता है हमारा, और यह कैपिटल जो हमारा होता है वो बैलेंस शीट में होता है, तो ये कैपिटल में ले जाके इसे हम ऐड कर देते हैं, और अगर लॉस है तो कैपिटल से हम इसे ले जाके लेस कर देते हैं। अब हम बैलेंस शीट को देखते हैं कि बैलेंस शीट का प्रोफार्मा क्या है। Final Account के प्रोफार्मा में हम देखते हैं कि एक तरफ हमारा लाइबिलिटी साइड है, दूसरे तरफ एसेट साइड है। और यह क्यों दिखाया जाता है? तो जो अकाउंटिंग इक्वेशन है, अकाउंटिंग इक्वेशन कहता है कि liability plus capital is equal to asset, उसी के बिहाफ पे ये Final Account का जो प्रोफार्मा बैलेंस शीट का है, इसमें हम लाइबिलिटी को एक साइड में रखते हैं और एसेट को दूसरे साइड में रखते हैं। अब इस लाइबिलिटी साइड में हम करेंट लाइबिलिटीज और फिक्स्ड लाइबिलिटी और कैपिटल को दर्शाते हैं, कैपिटल में होने वाले चेंजेज को दर्शाते हैं, और साथ ही साथ अब एसेट साइड में हम करेंट एसेट और फिक्स्ड एसेट को दर्शाते हैं। इसको और बेहतर तरीके से समझने के लिए आइए हम एक न्यूमेरिकल को सॉल्व करके देखते हैं कि Final Account को हम कैसे और बेहतर ढंग से समझें। अब यहाँ पर आपके सामने एक without adjustment, without adjustment transactions के बिहाफ पे जो एक ट्रायल बैलेंस है वो आपके सामने दिखाई दे रहा है। जो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि from the following trial balance of Messrs Ram and Sons prepare trading and profit and loss account for the year ending on 31st March 2002 and the balance sheet as on the date. अब यहाँ पे जो ट्रायल बैलेंस ये आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे डेबिट बैलेंस और क्रेडिट बैलेंस दिखाई दे रहा है, जो इसके बिहाफ पे हम Final Account तैयार करेंगे। तो Final Account तैयार करने से पहले एक बार ट्रायल बैलेंस को हम देख लें कि ट्रायल बैलेंस में कोई कमी तो नहीं है। ट्रायल बैलेंस के जो डेबिट और क्रेडिट बैलेंसिंग फिगर होते हैं, क्या ये इक्वल है कि नहीं है। ये Final Account प्रिपेयर करने से पहले इन बारीकियों को समझना आवश्यक होता है। यदि इक्वल नहीं है, टोटलिंग करेंगे डेबिट का और क्रेडिट का, अगर इक्वल नहीं है तो जो बैलेंस आपका कम पड़ता है या अधिक पड़ता है उसके लिए हम सस्पेंस अकाउंट ओपन कर लेते हैं, तो सस्पेंस अकाउंट को भी हम दर्शा लेते हैं। अगर टोटल बराबर है तो हम सॉल्व करते हैं। यहाँ पर देखते हैं, इस ट्रायल बैलेंस में दिया है ओपनिंग स्टॉक, आपको डेट भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो फर्स्ट अप्रैल 2001 का है, यानी कि ये जो बिजनेस ईयर हमारा है यह 1 अप्रैल 2001 से लेकर के 31 मार्च 2002 तक जो भी ट्रांजैक्शन व्यवसाय में हुए हैं उनके लिए जो ट्रायल बैलेंस आपके सामने रखा गया है उसके आधार पे हम Final Account तैयार करेंगे। यहाँ पर ओपनिंग स्टॉक पाँच हज़ार रुपये दिखाया है, परचेज आपका यहाँ पे सोलह हज़ार सात सौ पचास रुपये, डिस्काउंट अलाउड एक हज़ार तीन सौ, वेजेज छः हज़ार पाँच सौ। ये अब तक जो मैंने बोला ये डेबिट फिगर थे। उसके बाद यहाँ पर आप सेल्स देख रहे हैं तो सेल्स क्रेडिट फिगर दिखा दिया हुआ है। तो ये इसका मतलब क्या हुआ, तो ये अकाउंट के बैलेंसिंग फिगर है। तो जो डेबिट बैलेंस है वो कहीं ना कहीं से हमारा एक्सपेंस है और जो क्रेडिट बैलेंस है वो कहीं ना कहीं से हमारा इनकम है। इसी को शो करता है ये ट्रायल बैलेंस। डेबिट बैलेंस हमारा टोटल 45,100 रुपीज़ का है और क्रेडिट बैलेंस भी हमारा 45,100 रुपीज़ का है। अब आप यहाँ पर देखेंगे कि क्लोजिंग स्टॉक को दिखाया हुआ है कि क्लोजिंग स्टॉक 31 मार्च 2002 ये छः हज़ार रुपये था। अब इसके आधार पे हम Final Account तैयार करेंगे जिसमें हम trading account, profit and loss account और बैलेंस शीट बनाते हैं। ट्रायल बैलेंस के आधार पर हम Final Account तैयार करते हैं। तो Final Account में सबसे पहले हम trading account, profit and loss account बनाते हैं, उसके बाद बैलेंस शीट बनाते हैं, तो जो आपके सामने दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर जो हमारा ट्रायल बैलेंस है इसके फिगर्स को हम ले जा कर के पुटअप करेंगे। कहाँ पे, तो ट्रेडिंग अकाउंट में पुटअप करेंगे या प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में पुटअप करेंगे या बैलेंस शीट में पुटअप करेंगे। तो यहाँ पे हमारा देखिए सबसे पहले trading and profit and loss account ये जो हमारा बना हुआ है उसमें हम इस ट्रायल बैलेंस के फिगर्स को पुटअप करेंगे। अब यहाँ पर देखिए ओपनिंग स्टॉक है, तो ओपनिंग स्टॉक हमारा कहाँ जाता है, तो ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में यहाँ पर टू ओपनिंग स्टॉक दिखाया हुआ है। अब परचेज यहाँ पे दिखाया है, तो परचेज जो है ये भी ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में दिखाया जाता है यहाँ पर। अब डिस्काउंट है तो डिस्काउंट हमारा कहाँ जाता है, तो ये प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में दिखाया जाता है यहाँ पर देखिए। उसके बाद वेजेज, वेजेज हमारा ये डायरेक्ट एक्सपेंस का पार्ट है, तो इसको हम ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में दिखाते हैं। सेल्स, सेल्स हमारा क्या है, तो ये इनकम है, तो इसको हम ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड में दिखाते हैं by सेल्स लिख करके। उसके बाद सैलरी, सैलरी हमारा क्या है, एक्सपेंस है, इनडायरेक्ट एक्सपेंस है, तो इसे हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में दिखाते हैं। ट्रेवलिंग एक्सपेंसेस, तो ट्रेवलिंग एक्सपेंसेस भी हमारा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस है, इसको भी हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में दिखाते हैं। कमीशन, कमीशन भी हमारा ये एक्सपेंस है, तो इसको भी हमने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में दिखाया। उसके बाद कैरिज इनवर्ड, कैरिज इनवर्ड जो है ये हमारा कुल मिलाकर के अगर देखें तो ये डायरेक्ट एक्सपेंस है। कैरिज इनवर्ड बिजनेस में जो कुछ आता है उस पर एक्सपेंस किया गया है, तो हमने जो परचेज कर रखा था उस पर ये एक्सपेंस किया गया है, तो कैरिज इनवर्ड ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में दिखाया गया। एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंसेस थे, ये ऑफिस के एक्सपेंस हैं, इसको हम यहाँ पर दिखाते हैं। उसके बाद ये जो है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में दिखाते हैं। ट्रेड एक्सपेंसेस, तो ट्रेड एक्सपेंसेस भी हमारा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में दिखाया जाएगा। इंटरेस्ट, तो इंटरेस्ट हमारा जो है ये एक्सपेंस है, तो ये भी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में दिखाया जाएगा। बिल्डिंग, बिल्डिंग हमारे बिजनेस के लिए एसेट है और ये फिक्स्ड एसेट है, तो इसको हम बैलेंस शीट के एसेट साइड में दिखाएंगे। तो यहाँ पर देखिए बिल्डिंग। उसके बाद डेप्टर्स, तो डेप्टर्स भी हमारा बैलेंस शीट का एसेट साइड में दिखाया जाएगा, तो देखिए डेप्टर्स। उसके बाद क्रेडिटर्स, क्रेडिटर्स हमारा जो है वो लाइबिलिटी है, तो क्रेडिटर्स जो है बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड में दिखाया जाएगा। उसके बाद कैपिटल, तो कैपिटल हमारे बैलेंस शीट में लाइबिलिटी साइड में कैपिटल। उसके बाद कैश, तो ये एसेट है, बैलेंस शीट में आप एसेट साइड में दिखाते हैं। उसके बाद अब आप हम देखेंगे कि क्रेडिट साइड में जो भी हैं तो और डेबिट साइड में जो भी हैं, इन सबको हमने कहाँ लाया, trading profit and loss account और बैलेंस शीट में। इस प्रकार से अब हम टोटल करेंगे, तो टोटल करेंगे तो यहाँ देखिए ये टोटल जो है ट्रेडिंग अकाउंट का, तो क्रेडिट साइड का टोटल और डेबिट साइड का टोटल दोनों का जो बैलेंसिंग फिगर है वो ये seven thousand four hundred seventy five rupees जो है ये हमारा ग्रास प्रॉफिट है। तो इस ग्रास प्रॉफिट को हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के क्रेडिट साइड में ट्रांसफ़र कर देते हैं। उसके बाद ये जितने भी ट्रायल बैलेंस के एक्सपेंसेस थे इसको हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में दिखाते हैं और यह ग्रास प्रॉफिट जो हमें मिला हुआ है इससे इसको हम लेस करते हैं, तो जो कुछ बचा वो हमारा नेट प्रॉफिट है। इस प्रकार से ट्रायल बैलेंस के जितने भी आइटम्स थे उसे हम Final Account में पुटअप कर दिए। Final Account में पुटअप करने के बाद अब हम ये देखते हैं कि अब टोटलिंग कर लें। टोटलिंग करने के बाद हमें पता चलेगा कि कौन सा प्रॉफिट हमें हो रहा है कि लॉस हो रहा है। उस प्रॉफिट एंड लॉस को हम बैलेंस शीट में भी ले जाएंगे। तो यहाँ पर ये टोटल हमने किया तो थर्टी सिक्स थाउजेंड। अब ये सारा टोटल करने के बाद हमें जो बैलेंसिंग फिगर प्राप्त हो रहा है वो seven thousand four hundred seventy five rupees का प्राप्त हो रहा है, जो ये हमारा ग्रास प्रॉफिट है। क्यों कि ग्रास प्रॉफिट क्यों है, तो हमारा क्रेडिट साइड जो है वो एक्सेस था किससे, डेबिट साइड से। डेबिट साइड हमारे खर्चे के होते हैं और क्रेडिट साइड हमारा टोटल इनकम का होता है। तो ये इनकम अगर हमारा अधिक है, एक्सपेंसेस कम है, तो जाहिर सी बात है कि हमें प्रॉफिट होगा। अब ये हमारा ग्रॉस प्रॉफिट है। अब ग्रॉस प्रॉफिट को हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफ़र करने के बाद जितने भी इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस हैं, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस का मतलब यह वह खर्चा है जो कहीं ना कहीं से बिक्री करने के लिए किया जाता है। तो बिक्री करने के लिए जो खर्चे किए जाते हैं उसको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में ही लिखते हैं। और जैसा कि इसको हम लोगों ने पुटअप कर दिया है, अब इसका टोटल कर लेंगे। टोटल करने के बाद ग्रास प्रॉफिट से जो भी बैलेंसिंग फिगर आपको दिखाई देगा वो हमारा नेट प्रॉफिट होगा। ग्रास प्रॉफिट लिखने के बाद अब हम जो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस था जिसे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में हमने पुटअप कर दिया था, बैलेंसिंग फिगर प्राप्त किया तो नेट प्रॉफिट हुआ, इसे हम ट्रांसफ़र करेंगे बैलेंस शीट में। और बैलेंस शीट में यह कहाँ जाएगा, तो कैपिटल में जा कर के ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पर अब देखिए कैपिटल में ऐड हो गया। अब टोटल कर देंगे तो लाइबिलिटी और एसेट दोनों साइड को आप देख लीजिए। तो जो अकाउंटिंग इक्वेशन कहता है कि capital plus liability is equal to asset, तो यहाँ पे ये फिगर देखिए seventeen thousand four hundred ninety five, seventeen thousand four hundred ninety five, ये दोनों इक्वल है। Final Account को सिंपल रूप में हमने समझा विदाउट एडजस्टमेंट। अब अगले वीडियो में विद एडजस्टमेंट Final Account हम समझेंगे, उसके बाद इंटरप्रिटेशन करेंगे और इंटरप्रिटेशन करने के बाद हमारा Final Account का वो जो यूनिट है वो समाप्त हो जाएगा। आज के इस वीडियो लेक्चर में हमने देखा कि Final Account कैसे तैयार किया जाता है। आप लोगों ने हमारे वीडियो लेक्चर को देखा, सुना। आशा करता हूं कि इसके आधार पे आप लोग प्रैक्टिस सॉल्व करेंगे। जो भी समस्याएं होंगी उसको आप विश्वविद्यालय में आकर के उसका समाधान आप करा सकते हैं। धन्यवाद।